जी नमस्कर दोस्तो मैं हूँ सुमाउंत और आप देख रहे हैं मेरे साथ है दटेक एजुकेशन यूट्वीब चनल दोस्तो यूट्वीब को तरब से तीन नया आपडेट आ चुका है जो मैं आज पूरा डीचेल आपको हिंदी में समझाने वाला हूँ और वीडियो पसंद आई तो एक लाइक जरूर कीज़ेगा आप चनल पे नया देख रहे हूँ तो चनल को सब्सक्रिब करके नोटिफिकेशन बेल को औल बटन पे प्रिस करके रहे हैं तो चलिए पर पर चानल लेते हैं कि तीन अपडेट क्या आए हैं और उसमें आपको क्या फायदा हो सकता है जो तीन नया अपडेट युटिक को तरब से आए हैं और उसमें जो फॉस्ट अपडेट है वो है कि जिनके चनल पर जॉइन बटन एवेलेवल है माल लेज़े कि आपके चनल पर जॉइन बटन एवेलेवल है तो आप मेंबर्स के लिए कुछ नया तरीका का बैच नमबर आप प्रोवाइट कर सकते हो आपका भीवार्स को नहीं तो चलिए बारते हैं थार्ड आपडेट की तरफ और यह थार्ड पर इप्डेट काफी इंपोर्टन है अगर आप यूटिव पर वाजोड करते हो तो ध्यनसे सुनिएगा यह थार्ड अपडेट तो चले जान लेता है तो जैसे की पहले देखे आपको जो पूराने viewers होते हैं जैसे कि माल लेज़े कि आप channel पे जब channel अपने start किया और उस time के जो viewers होते हैं उसी viewers आपको फिर अभी भी आपका channel पे video देखते हैं ठीके उसको कहते हैं पुराने viewers और ये पुराने viewers को returning viewers कहते हैं ठीके तो YouTube ने ये returning viewers के उपर ज़्यादा धान देते हैं तो returning viewers कितना आपका channel पे back कर रहा हैं वो आपको देखने को अलग से मिल जाएगा और new viewers जो पहला आपको कभे भी channel पे विजिट नहीं किया उसको new viewers कहते हैं तो ये new viewers कितना आपको channel पे आ रहे हैं वो भी आपको देखने को मिल जाएगा तो इसते फाइदा क्या होगा इसते फाइदा ये होते हैं कि पुराने viewers अगर आपको channel पे देखते हैं वीडियो new viewers से भी ज़्यादा आपको returning viewers मिलते हैं चनल पे तो आपका channel बहुत तेज से इतना जादा increase करेगा आपका channel आपको सोच नहीं सकते हैं तो आपको देखने को मिल जाएगा कि returning viewers कितना आते हैं और new viewers कितना आते हैं माल लेजिए कि आपका new viewers ज्यादा आते हैं लेकिन returning viewers बहुत कम यानि जैसे पहले पुराने viewers अभी और वीडियो आपको देखने के लिए नहीं आते हैं तो आपको पहले समझना होगा कि किस topic पर आपको वीडियो बनने चाहिए किस topic पर आपका वीडियो viewers देखने को पसंद करते हैं तो उसी topic पर आपको वीडियो बनने चाहिए तो ही आपका पुराने viewers फिर से बापस आपका channel पर वीडियो देखने के लिए और returning जब आपका चनल पे increase होते जाएगा तब आपका चनल गुरो करने में बहुत कम समय लगेगा तो आप कैसे चेक करेंगे कि आपका returning viewers कितना आ रहे हैं और new viewers कितना आ रहे हैं बहुत ही simple है आप analytics option पे जाएंगे और उसमें audience option आपको मिल जाएगा तो audience option पे किलिक करते हैं आपक पिक टैप को वीडियो बनाने चाहिए तो ही आपका returning viewers फिर से आपको मिल जाएगा यानि पूराने viewers फिर से बापस आएगा आपका चनल पे वीडियो देखने के लिए तो returning viewers के उपर आपका ज्यादा ध्यान देना चाहिए जो YouTube returning viewers के उपर ज्यादा ध्यान देते हैं ठीके तो यह थो दुस्तो third update और यह third update काफी important था मैं आसे करता हूँ कि आपको समझा पाया अगर कोई धिक्कात आई तो chat section में लिखेगा और वीडियो पसंद दे तो एक like कीजेगा और चनल पे नया हो इस तरह latest वीडियो फिर आगे तक देखना चाहते हैं तो चनल को subscribe करें और notification notification bell को all button पे प्रिस्ट करके रखे तो चले मिलता फिर आगले और एक नया वीडियो के साथ तब तक आपका ख्याल रखिएगा धन्यवाद